भारत उस कालखन से गुजर रहा है, जो युगो युगो में एक बार आता है। आज आके दीके इस अमरित काल में भारत के स्वनिम भविश को लिखने वाले अनेक फैक्टर एक साथ जुड़ गए हैं। आज भारत दुनिया के उन देशों में से हैं, जो देश सबसे जादा युवा देश हैं। इतना युवा तो भारत अपनी आजहादी की लड़ाए के समय भी नहीं था। जब उस युवा शक्ति ने देश को आजहादी दिलाई, तो ये विशाल युवा शक्ति देश को जिस उन्चाई पर ले जा सकती हैं, वो कलपना से भी परे हैं। भारत वो देश हैं, जहाँ नची केता जैसा बालक ज्यान की खोश के लिए धर्ती आसमान एक कर देता है। भारत वो देश हैं, जहाँ इतनी कम आयू का अभिमन्यों कठोर चक्रवियू को तोडने के लिए निकल पड़ता है। भारत वो देश हैं, जहाँ बालक दुरू ऐसी कठोर तपस्या करता है, कि आज भी किसी से उसकी तुल्डा नहीं की जा सकती है। भारत वो देश हैं, जहाँ बालक चंद्रगुप्त कम आयू में ही एक सामराज्य का नेत्रुत्व करनी और कदम बड़ा जिता है। भारत वो देश हैं, जहाँ एक लिव्वे जैसा सिच्य अपने गुरू को दक्षिणा देने के लिए अकल पनिय कर्म करके दिखा देता है। भारत वो देश हैं, जहाँ खुदिराम बोज, बटुके इश्वरदत, कनकलता बरुवा, रानी गाइडिनल्यू, बाजी राउत, जैसे अनेकों विरों ने देश के लिए अपना सब कुछ नोचावर करने में एक पल भी नहीं सोचा। जिस देश की प्रेरा इतनी बड़ी होगी, उस देश के लिए किसी भी लक्ष को पाना असंबव नहीं है। इसलिए मेरा विश्वास आज के बच्चों, आज के नवजवानों पर है, बविश्य के भारत के करनधार यही बच्चे हैं।